नमस्कार, बजट दो हज़ार इक्कीस बाईस से संबंधित इस अंतिम वीडियो में आपका स्वागत है। मैं आपको बता दूं कि बजट दो हज़ार इक्कीस बाईस से संबंधित तीन वीडियो पहले ही यूट्यूब चैनल पर डाल दिया गया है और यह जो वीडियो है यह अंतिम वीडियो है। तो चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। हमें यह पता है कि अनुच्छेद एक सौ बारह के अंतर्गत संघ की सरकार संसद में बजट संबंधी प्रस्ताव को रखती है। बजट को अगर हम सरल भाषा में समझें तो बजट का अर्थ है सरकार के आय एवं व्यय का लेखा जोखा। अगर बजट को हम विभाजित करें तो बजट के मुख्य रूप से दो भाग होते हैं, एक राजस्व भाग और दूसरा पूंजीगत भाग। राजस्व और पूंजीगत इन दोनों को समझने का दो आधार है, एक परिसंपत्ति और दूसरा जो इसका आधार है वह है लायबिलिटी या देयता। यहां आप यह जान लें कि जो राजस्व है उसका परिसंपत्ति और देयता से कोई मतलब नहीं होता है, कोई संबंध नहीं होता है। जबकि पूंजीगत भाग की अगर हम बात करें तो पूंजीगत का परिसंपत्ति और देयता इन दोनों से मतलब होता है। विस्तार से हम बजट संबंधी जो अलग से कक्षा होगी, क्लास होगी, जो वीडियो होगा उसमें हम उसमें चर्चा करेंगे। चलिए अब बजट के अंतर्गत दो भाग, एक राजस्व और दूसरा पूंजीगत। राजस्व के दो भाग, एक राजस्व आय और दूसरा राजस्व व्यय। ठीक इसी तरह पूंजीगत के भी दो भाग, पूंजीगत आय और पूंजीगत व्यय। अब जरा राजस्व भाग में आय पक्ष को देखते हैं। जो राजस्व भाग के अंतर्गत आय पक्ष है इसके दो भाग, एक कर और दूसरा गैर कर, मतलब कर प्राप्ति और गैर कर प्राप्ति। कर प्राप्ति के अंतर्गत दो प्रकार के कर, प्रत्यक्ष कर और अप्रत्यक्ष कर। प्रत्यक्ष कर जैसे कि व्यक्तिगत आयकर, निगम आयकर, मैट आदि, और अप्रत्यक्ष के अंतर्गत G S T, excise duty, custom duty. और गैर कर के अंतर्गत सरकार के द्वारा वस्तु और सेवा की जो बिक्री की जाती है उससे जो होने वाली प्राप्ति होती है उसे हम राजस्व के आय के अंतर्गत गैर कर प्राप्ति के अंतर्गत रखते हैं। जैसे सरकार के द्वारा जो शुल्क लिए जाते हैं, जो जुर्माना लिया जाता है, इसी तरह अन्य मध्य। उसके अलावा पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स या सेंट्रल पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स के अंतर्गत जो लाभांश की प्राप्ति होती है या जो सार्वजनिक क्षेत्र के जो निगम है उससे जो लाभांश की प्राप्ति होती है या उससे जो सरकार को लाभ की प्राप्ति होती है वह भी गैर कर प्राप्ति के अंतर्गत आता है। और फिर सरकार ने जो ऋण दिया है उस ऋण पर जो ब्याज की प्राप्ति होती है वह भी गैर प्राप्त गैर कर प्राप्ति के अंतर्गत रखा जाता है। और फिर सरकार को जो अनुदान प्राप्त होते हैं वह भी राजस्व के आय पक्ष में गैर कर प्राप्ति के अंतर्गत रखा जाता है। अब हम आते हैं किस पर, व्यय पक्ष पर। व्यय पक्ष पर देखिए, ऋण पर ब्याज, मतलब सरकार ने जो ऋण लिया है उस ऋण पर सरकार के द्वारा जो ब्याज अदायगी की जाती है वह राजस्व में व्यय पक्ष के अंतर्गत रखा जाता है। फिर सरकार के द्वारा दिया गया अनुदान, सरकार के द्वारा दी जाने वाली सब्सिडी या सब्सिडी पर किया जाने वाला व्यय, और फिर वेतन और पेंशन। तो इस प्रकार अभी तक हमने क्या देखा कि budget के अंतर्गत जो राजस्व है, इस राजस्व के अंतर्गत आय और व्यय, इन दोनों पक्षों को हमने देखा। अब हम बढ़ते हैं पूंजीगत। पूंजीगत आय के अंतर्गत देखें क्या, पूंजीगत आय के अंतर्गत सरकार को दो प्रकार की प्राप्ति होती है, एक ऋण प्राप्ति और दूसरा गैर ऋण प्राप्ति। ऋण प्राप्ति के अंतर्गत आंतरिक ऋण और बाह्य ऋण, और गैर ऋण प्राप्ति के अंतर्गत सरकार ने जो ऋण दिया है उस ऋण का वापस आना और विनिवेश से जो प्राप्त राशि है वह। पूंजीगत में आय के अंतर्गत हमने देख लिया। अब हम बढ़ते हैं पूंजीगत के व्यय पक्ष की ओर। व्यय पक्ष के अंतर्गत देखें क्या है कि केंद्र सरकार के द्वारा योजना पर किया गया खर्च, और किस प्रकार की योजना पर किया खर्च जिससे परिसंपत्तियों का निर्माण हो, एसेट का निर्माण हो, मतलब जिससे कि कैपिटल फॉर्मेशन हो। फिर आगे पूंजीगत व्यय एवं परिसंपत्तियों पर किया गया खर्च जिसकी हमने चर्चा की, और फिर विदेशी सरकार को दिया गया ऋण। तो जिस budget की हम बात करते हैं उस budget के राजस्व और पूंजीगत ये दो पक्ष हैं। राजस्व और पूंजीगत इन दोनों के अंतर्गत आय और व्यय पक्ष, आय और व्यय पक्ष। फिर मैं दोहरा रहा हूं, मैंने यह बात कही कि क्या राजस्व आय और क्या राजस्व व्यय और क्या पूंजीगत आय और क्या पूंजीगत व्यय, आखिर इनके अंतर का आधार क्या है। तो आधार दो हैं, परिसंपत्ति और देयता। परिसंपत्ति और देयता से प्रत्यक्ष रूप से जिसका संबंध होता है वो किसका होता है, पूंजीगत भाग का, जबकि राजस्व का इन दोनों से प्रत्यक्ष संबंध नहीं होता है। अब हम आ जाते हैं budget दो हज़ार इक्कीस बाईस पर। budget दो हज़ार इक्कीस बाईस में कर प्राप्तियों में रुझान से संबंधित जो विवरण दिया गया है, अगर हम उन विवरणों पर गौर करें जो आपकी स्क्रीन पर आपको दिख रहा है, तो गौर से देखिएगा आप यहां कि एक इनडायरेक्ट टैक्स, ये जो रेखा वो इनडायरेक्ट टैक्स से संबंधित है, फिर पीली रेखा यह डायरेक्ट टैक्स से संबंधित है, और ऊपर ग्रॉस टैक्स रिसिप्ट, ये रेखा ग्रॉस टैक्स रिसिप्ट से है, मतलब कि सकल राजस्व प्राप्ति से है। दो हज़ार उन्नीस बीस, दो हज़ार बीस इक्कीस रिवाइज्ड एस्टिमेशन है ये, संशोधित अनुमान। क्या होता है संशोधित अनुमान, वास्तविक आंकड़ा, बजटीय अनुमान, हम इसे बाद में देखेंगे, इसी वीडियो में देखेंगे। और फिर तीसरा बजटीय एस्टिमेशन दो हज़ार इक्कीस बाईस। देखिए आंकड़े क्या करें उस पर गौर कीजिए आप। दो हज़ार उन्नीस बीस में अगर सकल कर प्राप्ति की बात करें तो यह जी डी पी का कितना प्रतिशत, तो यह जी डी पी का है नौ पॉइंट नौ परसेंट। कब की बात कर रहा हूं मैं? वित्तीय वर्ष दो हज़ार उन्नीस बीस की, जिसमें सरकार के अगर सकल कर प्राप्ति की बात की जाए तो यह जी डी पी का कितना परसेंट, नौ पॉइंट नौ परसेंट। जबकि दो हज़ार बीस इक्कीस अगर वित्तीय वर्ष की बात करें तो जो संशोधित अनुमान है सकल कर प्राप्ति का, तो यह कितना है, जी डी पी का नौ पॉइंट आठ परसेंट। आखिर यह किस प्रकार से प्रश्न बनाने के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है? यह इस प्रकार से महत्वपूर्ण है कि वित्तीय वर्ष दो हज़ार उन्नीस बीस की तुलना में वित्तीय वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस में सरकार की जो सकल कर प्राप्ति है उसमें बढ़ोतरी हुई है, उसमें कमी हुई है या वह अपरिवर्तित है। तो यह क्या शो कर रहा है? या यह शो कर रहा है कि यह घट रहा है, मतलब ना तो यह बढ़ रहा है ना यह अपरिवर्तित है, बल्कि नौ पॉइंट नौ परसेंट से कितना हो गया, नौ पॉइंट आठ परसेंट। अब हम बात करते हैं आगामी वित्तीय वर्ष मतलब दो हज़ार इक्कीस बाईस की बात करें तो दो हज़ार इक्कीस बाईस में जो बजटीय अनुमान लगाया गया है सकल कर प्राप्ति का, वह कितना है? वह जी डी पी का नौ पॉइंट नौ परसेंट। मतलब यहां पर यह है कि दो हज़ार बीस इक्कीस में सरकार के जो सकल कर प्राप्ति है उसमें कमी आई, लेकिन अगले वित्तीय वर्ष दो हज़ार इक्कीस बाईस में सरकार का यह अनुमान है कि सरकार के सकल कर प्राप्ति में क्या होगी, बढ़ोतरी होगी, जो कितने के बराबर हो जाएगी, दो हज़ार उन्नीस बीस के बराबर होगी। यह तो हमने बात की सकल कर प्राप्ति की। अब जरा आप यहां पर आ जाएं डायरेक्ट टैक्स पर। डायरेक्ट टैक्स में देखिए क्या बताया जा रहा है। डायरेक्ट टैक्स में यह बताया जा रहा है कि दो हज़ार उन्नीस बीस में कितना है, पाँच पॉइंट दो परसेंट। दो हज़ार बीस इक्कीस में डायरेक्ट टैक्स क्या हुआ, नीचे गया चार पॉइंट सात परसेंट। और दो हज़ार इक्कीस बाईस में क्या अनुमान लगाया जा रहा है, अनुमान यहां पर यह लगाया जा रहा है कि यह बढ़ेगा और यह बढ़कर कितना होगा, पाँच परसेंट। अब अगर हम बात करें इनडायरेक्ट टैक्स की, तो इनडायरेक्ट टैक्स में स्थिति देखें क्या हो रही है यहां पर, चार पॉइंट नौ परसेंट, नहीं हम दो हज़ार उन्नीस बीस की बात कर रहे हैं, वो कितना है, चार पॉइंट सात परसेंट। फिर दो हज़ार बीस इक्कीस में इनडायरेक्ट टैक्स में क्या देख रहे हैं, यहां पर वृद्धि देख रहे हैं, और फिर हम यहां पर क्या देखेंगे, इसमें कमी देख रहे हैं, वो क्या है, चार पॉइंट नौ परसेंट की। तो देखिए अब प्रश्न के दृष्टिकोण से यहां पर क्या हमारे लिए महत्वपूर्ण है। महत्वपूर्ण यहां पर यह है कि दो हज़ार उन्नीस बीस में, चलिए ठीक है कि अप्रत्यक्ष कर की तुलना में प्रत्यक्ष कर से सरकार को ज्यादा की प्राप्ति हुई। लेकिन दो हज़ार बीस इक्कीस में हम क्या देख रहे हैं यहां पर कि सरकार के प्रत्यक्ष कर और अप्रत्यक्ष कर में अगर हम तुलना करें तो हम यह कह सकते हैं कि अप्रत्यक्ष कर से सरकार को ज्यादा राशि की प्राप्ति हुई तुलनात्मक रूप से किससे, प्रत्यक्ष कर से। तो इस प्रकार हमने यहां पर कर प्राप्ति के संदर्भ में जो विभिन्न आंकड़े पेश किए गए हैं उन आंकड़ों पर हमने गौर किया और फिर हमने उनका तुलनात्मक अध्ययन भी किया। अब हम आगे बढ़ें जरा, कस्टम ड्यूटी के संदर्भ में क्या प्रावधान किया गया जरा वो देखिए। कस्टम ड्यूटी मतलब सीमा शुल्क की यहां पर बात हो रही है। budget में जो प्रस्ताव रखा गया है, प्रस्ताव यहां पर यह है कि इलेक्ट्रॉनिक्स, ऑटोमोबाइल, केमिकल्स, वस्त्र, माइक्रो स्मॉल मीडियम इंटरप्राइजेस उत्पाद जैसे उत्पादों पर कस्टम ड्यूटी में क्या की जाएगी, वृद्धि की जाएगी। अब इसका मतलब यहां पर यह कि जब इन वस्तुओं को आयात किया जाएगा तो इस पर पहले की तुलना में जो आयातित शुल्क हैं वो क्या हो जाएंगे, बढ़ जाएंगे। आखिर इसका क्या उद्देश्य हो सकता है? अगर इसके उद्देश्य की बात करें, मतलब budget में जो कस्टम से संबंधित, कस्टम ड्यूटी से संबंधित जो प्रस्ताव रखे गए हैं, अगर उसके उद्देश्यों की हम बात करें तो इसका मतलब यहां पर यह है कि जो अंतिम वस्तु है उस पर कस्टम ड्यूटी में वृद्धि। अंतिम वस्तु मतलब फाइनल गुड्स की यहां पर बात हो रही है। तो अब क्या है कि भारत की सीमा में जो ये वस्तुएं आयातित होंगी, जो अंतिम वस्तु है फाइनल गुड्स है, जब वो आयातित होंगी तो पहले की तुलना में उनके मूल्य में क्या हो जाएगी, वृद्धि हो जाएगी। और इस वृद्धि से क्या लाभ होगा? इस वृद्धि से यह होगा कि ठीक इसी प्रकार की वस्तुओं को बनाने वाली हमारे यहाँ की जो विनिर्माण कंपनियां हैं उनको बाजार में इन कंपनियों के मुकाबले या तुलनात्मक रूप में बाजार पहुंच में उनका विस्तार होगा। वह इसलिए क्योंकि अगर मान लें अगर पहले जो कस्टम ड्यूटी थी अगर वह लगाने के बाद आयातित वस्तु का मूल्य सौ रुपए होता या था, और अब नई स्थिति में अगर मान लें कि एक सौ बीस रुपए होता है, ठीक इसी वस्तु को बनाने वाली जो घरेलू विनिर्माण कंपनी है अगर उसका अंतिम बाजार मूल्य अगर मान लें कि एक सौ दस रुपए होता है, तो एक उपभोक्ता के नजरिए से सामान्य उपभोक्ता क्या करेगा कि वह घरेलू विनिर्माण कंपनियों के द्वारा जो वस्तुएं बनाई जा रही है उन्हीं वस्तुओं को वो खरीदेगा। इसीलिए यहां पर घरेलू विनिर्माण उद्योग को प्रोत्साहन मिलेगा। साथ ही साथ यहां पर क्या है कि इन्वर्टेड ड्यूटी को संबोधित करना भी इसका उद्देश्य है। आखिर क्या होता है इन्वर्टेड ड्यूटी? देखिए, इन्वर्टेड ड्यूटी का अर्थ यहां पर यह होता है कि एक देश, ध्यान देगा, एक देश में अगर दो प्रकार की वस्तुएं आयातित हो रही हैं, एक जो फिनिश्ड गुड है, अंतिम वस्तु है, और दूसरा रॉ मटेरियल है, तो इन्वर्टेड ड्यूटी हमें यह यह बताता है, इन या इन्वर्टेड ड्यूटी का यह अर्थ होता है कि जो रॉ मटेरियल है उसकी तुलना में जो फाइनल गुड्स हैं उस पर कम सीमा शुल्क का लगना। दूसरे तरीके से फाइनल गुड्स की तुलना में जो रॉ मटेरियल है उस रॉ मटेरियल पर उच्च सीमा शुल्क का लगना। तो इससे नुकसान किसको होता है? इससे नुकसान होता है घरेलू विनिर्माण कंपनियों को। नुकसान इसलिए होता है कि जब आयातित कच्चे माल पर सीमा शुल्क की मात्रा उच्च होगी और उसका उपयोग कर घरेलू विनिर्माण कंपनियां अगर अपने उत्पाद का निर्माण करती हैं तो फिर जो अंतिम वस्तुएं तैयार होंगी उसका बाजार मूल्य भी ज्यादा होगा, या यूं कारक लागत उसका ज्यादा होगा। चलिए आगे बढ़ें। Agriculture infrastructure and development cess, cess लगाने की बात यहां पर कही गई है। सेस या उपकर क्या होता है? सेस या उपकर या कर पर एक अतिरिक्त कर होता है, कर पर अतिरिक्त कर। जैसे मान ले कि एक प्रावधान यह हो कि सरकार सौ रुपए पर या सौ रुपए की खरीद पर दस प्रतिशत टैक्स लेती है। साथ ही साथ सरकार अगर यह कहती है कि सरकार दस परसेंट उस पर कोई भी सेस लेगी, मान लें आप एजुकेशन सेस लेती है, तो एक व्यक्ति को कितना देना होगा या कितनी राशि का भुगतान करना होगा पर्टिकुलर वस्तु या सेवा की खरीद पर। तो देखें सौ रुपये उसका मूल्य, दस परसेंट टैक्स, तो कितना हो गया यहां पर सौ का दस परसेंट दस रुपए, तो यहां पर हो गया ये एक सौ दस रुपए। लेकिन दस परसेंट यहां पर क्या है, सेस भी है। या सेस किस पर देना है, सौ रुपए पर देना है कि दस रुपए पर देना है? दस रुपए पर देना है। तो इसका मतलब यहां पर क्या हो गया कि दस रुपए का दस परसेंट ये कितना हो गया, एक रुपए। तो फिर यहां पर हम एक रुपए को भी ऐड करेंगे, टोटल कितना हो गया, एक सौ ग्यारह रुपए। तो जो सेस की अवधारणा है उस अवधारणा को आप यहां पर समझ गए। जो agriculture infrastructure and development cess है वह किस पर लागू किया जाएगा? तो देखिए, एक तो एक्साइज ड्यूटी पर लागू होगा, मतलब उत्पाद शुल्क, और दूसरा कस्टम ड्यूटी, सीमा शुल्क, इस पर लागू होगा।
अब जिसमें शामिल वस्तुएं कौन कौन सी हैं एक नजर डाल लीजिए। जैसे पेट्रोल है, पेट्रोल पे कितनी की बात हो रही है, ढाई रुपए प्रति लीटर पर ये agriculture infrastructure and development cess लागू होगा। डीजल पर चार रुपए प्रति लीटर, सोना पर ढाई परसेंट, इसी तरह कोयला, उर्वरक, कपास, क्रूड पाम ऑयल, अल्कोहल युक्त पेय पदार्थ आदि, जिस पर कि agriculture infrastructure and development cess लागू होगा। आगे देखिए कि उपभोक्ता पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा। तो वित्त मंत्री के अनुसार उपभोक्ता पर किसी प्रकार का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। कैसे नहीं पड़ेगा जरा उसको देखिए। मान लें कि गोल्ड गोल्ड पर अगर कस्टम ड्यूटी है दस परसेंट और अभी हमने यहां पर क्या देखा कि agriculture infrastructure and development cess में हम सोने पर कितना देख रहे हैं, टू पॉइंट फाइव परसेंट, मतलब ढाई परसेंट। तो, तो इस हिसाब से ये कितना हो जाना चाहिए था, टू पॉइंट फाइव परसेंट बढ़कर कितना हो गया, बारह पॉइंट पांच परसेंट। लेकिन ऐसा होगा नहीं, किया यह जाएगा कि यहां पर जो दस परसेंट है इसे कम करके कर दिया जाएगा सेवन पॉइंट फाइव परसेंट और टू पॉइंट फाइव परसेंट ये हुआ। तो एक उपभोक्ता को या एक उपभोक्ता पर जो भार पड़ा वह कितना रहा, दस परसेंट ही रहा, मतलब उसमें किसी प्रकार की कोई तब्दीली नहीं आई। तो फिर इसका प्रभाव किस पर पड़ेगा? प्रभाव पड़ेगा राज्य पर। राज्य पर इसलिए प्रभाव पड़ेगा, पहले जो दस परसेंट दस परसेंट जो कस्टम ड्यूटी ली जाती थी उसमें राज्यों को भी हिस्सा मिलता था, लेकिन अब देखिए अगर इसमें ढाई परसेंट कम कर दिया जाए तो सेवन पॉइंट फाइव परसेंट हो गया। अब यहां पर यह कि पहले की तुलना में राज्यों को कस्टम ड्यूटी में से जो हिस्सा मिलता है उसमें ढाई परसेंट की कमी होगी। तो असर किस पर पड़ा है? राज्य पर इसका प्रभाव पड़ेगा। वह इसलिए क्योंकि जो सेस होता है या सेस केंद्र वसूलता है और अपने पास रखता है। हालांकि जब budget पर चर्चा हो रही थी तो budget पर चर्चा के दौरान वित्त मंत्री का यह कहना है कि जो agriculture infrastructure and development cess है, इससे जितनी भी राजस्व की प्राप्ति केंद्र सरकार को होगी, केंद्र सरकार उस राजस्व का वितरण राज्यों को करेगी, जिसका उद्देश्य होगा एग्रीकल्चर प्रोड्यूस मार्केट कमेटी से संबंधित अवसंरचना का विकास करना। चलिए हम आगे बढ़े।
अब हम बात करते हैं पंद्रहवें वित्त आयोग की, क्योंकि यहां पर कर हस्तांतरण की हमने बात की। अनुच्छेद दो सौ अस्सी के अंतर्गत वित्त आयोग का गठन राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है, हमें यह पता है। और पंद्रहवां वित्त आयोग एन के सिंह की अध्यक्षता में गठित की गई। तो पंद्रहवें वित्त आयोग ने अपनी रिपोर्ट राष्ट्रपति को सौंप दी है। और पंद्रहवें वित्त आयोग के अगर हम पूरी अवधि की बात करें तो यह अवधि है दो हज़ार इक्कीस से छब्बीस। इस पे अगर कर हस्तांतरण की बात करें, मतलब राज्यों के जो कर हस्तांतरण की बात होती है, ऊर्ध्वाधर हस्तांतरण की, तो वह कितना रखा गया? वह है इकतालीस प्रतिशत पर रखा गया है। और जम्मू कश्मीर राज्य को जो पहले मिलता था अब वह केंद्र शासित प्रदेश के रूप में परिवर्तित हो गया है। तो केंद्र क्या करेगी कि जम्मू कश्मीर और लद्दाख, इन दोनों केंद्र शासित प्रदेशों को धन उपलब्ध कराएगी, मतलब केंद्र के द्वारा धन उपलब्ध कराया जाएगा। पंद्रहवें वित्त आयोग की जो रिपोर्ट है उस पर विस्तार पूर्वक हम एक अलग वीडियो पर चर्चा करेंगे। आगे देखिए कि पंद्रहवें वित्त आयोग ने यह सिफारिश की है, ध्यान दीजिएगा, पंद्रहवें वित्त आयोग ने यह सिफारिश की है कि वर्ष दो हज़ार इक्कीस बाईस के दौरान जो राज्य हैं, ध्यान दीजिएगा, जो राज्य हैं उन राज्यों को उधार प्राप्त करने की मंजूरी होगी। किस सीमा तक वो देखिए, हर एक राज्य का जो जी डी पी है, मतलब ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट, तो हर एक राज्य का जो जी डी पी है उसके चार प्रतिशत के बराबर। फिर मैं दोहरा रहा हूं कि पंद्रहवें वित्त आयोग की सिफारिश के अनुसार दो हज़ार इक्कीस बाईस इस वित्तीय वर्ष में राज्य अपने जी एस डी पी के चार प्रतिशत तक उधार ले सकते हैं। आगे देखिए कि क्या इस उधार में बढ़ोतरी भी हो सकती है? बेशक बढ़ोतरी हो सकती है, लेकिन उसमें शर्तें हैं। इन शर्तों पर बाद में हम देखेंगे आखिर वो शर्तें क्या है। तो कुछ शर्तों के साथ क्या देख रहे हैं हम कि हर एक राज्य अपने जी एस डी पी का, मतलब ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट का कितना ज़ीरो पॉइंट पाँच परसेंट अतिरिक्त उधारी प्राप्त कर सकते हैं। तो मतलब चार परसेंट तो हर एक राज्य ले सकता है, ज़ीरो पॉइंट पाँच परसेंट वही राज्य लेंगे जो कुछ शर्तों को पूरा करेंगे। किस वित्तीय वर्ष में? दो हज़ार इक्कीस बाईस में। आगे बढ़े, आगे देखिए, अब हम बात करते हैं विभिन्न प्रकार के घाटों की। अगर आप लगातार budget को सुन रहे होंगे, देख रहे होंगे, पढ़ रहे होंगे, तो अलग अलग प्रकार के घाटों की बात होती है, जैसे राजकोषीय घाटा, राजस्व घाटा, प्रभावी राजस्व घाटा और प्राथमिक घाटा। क्या होता है राजकोषीय घाटा? सामान्य भाषा में सरल रूप में सरकार की कुल प्राप्ति एवं कुल व्यय के अंतर को राजकोषीय घाटा कहते हैं। थोड़ा और अगर हम अंदर जाएं तो राजकोषीय घाटे का अर्थ है सरकार का या सरकार के द्वारा जो कुल ली गई बाजार उधार है वह, मतलब सरकार का राजकोषीय घाटा बाजार उधार के बराबर होता है। ये बात आपने देख लिया। आगे मैं बात कर रहा हूं किसकी, राजस्व की। आपने BUDGET देखा था, BUDGET में हमने क्या देखा यहां पर कि राजस्व आय, राजस्व व्यय। तो जब हम राजस्व घाटा की बात करेंगे तो इसका मतलब यहां पर क्या है कि जो राजस्व प्राप्ति है उस राजस्व प्राप्ति की तुलना में राजस्व व्यय की अधिकता को हम क्या कहते हैं, राजस्व घाटा कहते हैं। मतलब ये कि अगर सरकार को राजस्व के थ्रू, कर गैर कर के थ्रू अगर मान लीजिए कि सरकार को प्राप्ति होती है कितने की, सौ रुपए की, जबकि राजस्व व्यय अगर सरकार का एक सौ बीस रुपए हो जाए तो फिर यहां पर घाटा कितने का है, माइनस बीस रुपए का। तो राजस्व घाटा का अर्थ यहां पर क्या हो रहा है कि सरकार के राजस्व प्राप्ति की तुलना में राजस्व व्यय की अधिकता को क्या कहते हैं, राजस्व घाटा। अब देखिए आगे, प्रभावी राजस्व घाटा आखिर ये क्या है। तो सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि वैश्विक स्तर पर या जो बजटीय सिद्धांत है उस बजटीय सिद्धांत के अंतर्गत प्रभावी राजस्व घाटा नाम की कोई चीज नहीं है। भारत के संदर्भ में प्रभावी राजस्व घाटा का अस्तित्व आया दो हज़ार ग्यारह बारह में। प्रभावी राजस्व घाटा या इफेक्टिव रेवेन्यू डिफिसिट का अर्थ होता है कि रेवेन्यू डेफिसिट में केंद्र सरकार के द्वारा राज्य सरकारों को दिया गया वैसा अनुदान जिसका उपयोग राज्य सरकारों के द्वारा कैपिटल फॉर्मेशन में किया जाता है। तो मतलब यहां पर यह है कि रेवेन्यू डेफिसिट में उस रेवेन्यू के पार्ट को माइनस कर दिया जाता है जो केंद्र सरकार के द्वारा राज्य सरकार को अनुदान के रूप में दिया जाता है, लेकिन राज्य की सरकारों के द्वारा उस अनुदान का जो हिस्सा है या कुछ हिस्सा है उसका उपयोग वह कैपिटल फॉर्मेशन में करते हैं। तो यह होता है इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट। अब हम बात करते हैं किसकी, प्राथमिक घाटे की। तो जैसे हमने राजस्व घाटा में क्या देखा था कि राजस्व प्राप्ति की तुलना में राजस्व व्यय की अधिकता को हम क्या कहते हैं, राजस्व घाटा कहते हैं। तो प्राथमिक घाटा क्या है? तो ऑब्वियसली प्राथमिक घाटा भी क्या होगा, प्राथमिक घाटे का मतलब होगा कि प्राथमिक प्राप्ति की तुलना में प्राथमिक व्यय की अधिकता को हम कहेंगे प्राथमिक घाटा। यहां मैं आपको यह बताना चाहूंगा कि सरकार की जो प्राप्ति है उसे हम कहते हैं कुल प्राप्ति या टोटल रिसीट। सरकार की जो कुल प्राप्ति होती है उस कुल प्राप्ति को दो भागों में बांट देते हैं। एक को कहते हैं प्राथमिक प्राप्ति प्राइमरी रिसीट, और दूसरे को कहते हैं सेकेंडरी रिसीट या द्वितीयक प्राप्ति। तो जो प्राथमिक प्राप्ति होती है वो क्या होता है, कुल प्राप्ति में से द्वितीयक प्राप्ति को जब हम माइनस करते हैं, जब उसे हम हटाते हैं तो प्राप्त होती है प्राथमिक प्राप्ति। और यह जो द्वितीयक प्राप्ति है यह क्या है, यह है बाजार उधार। ठीक उसी तरीके से अगर सरकार के कुल व्यय की हम बात करें, टोटल एक्सपेंडिचर की बात करें, इसे भी दो भागों में बांटते हैं, एक प्राइमरी एक्सपेंडिचर और दूसरा सेकेंडरी एक्सपेंडिचर। सेकेंडरी एक्सपेंडिचर में क्या रखते हैं, तो जो ऋण लिया था उस ऋण पर जो ब्याज की अदायगी होती है उसे किस में रखते हैं, सेकेंडरी एक्सपेंडिचर में रखते हैं। और फिर यहां पर जो प्राइमरी एक्सपेंडिचर है वो क्या हो जाएगा, टोटल एक्सपेंडिचर में से माइनस कर देंगे किसको, सेकेंडरी एक्सपेंडिचर को। तो अगर हम प्राथमिक घाटे की बात करें, उसके आगे के सूत्र पर हम बात करें तो इसका सूत्र होता है, क्या हो गया कि जो ब्याज अदायगी है, ब्याज अदायगी की तुलना में जो बाजार उधार है उसकी जो अधिकता होती है उसे हम क्या कहते हैं, प्राथमिक घाटा कहते हैं। और हमने यहां पर क्या देखा, राजकोषीय घाटा किसके बराबर होता है, मार्केट बोरोइंग मतलब बाजार उधार। तो आप उसे दूसरे तरीके से यह बात भी कह सकते हैं कि राजकोषीय घाटा मतलब fiscal deficit minus interest payment. फिर यहां पर क्या हो जाएगा कि ब्याज अदायगी की तुलना में राजस्व घाटा की अधिकता को हम क्या कहते हैं, प्राथमिक घाटा। तो यह तो बात हो गई घाटे से संबंधित। हमने चारों प्रकार के घाटों को देखा, राजकोषीय घाटा, राजस्व घाटा, प्रभावी राजस्व घाटा या इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट, अस्तित्व में कब है दो हज़ार ग्यारह बारह, और फिर प्राथमिक घाटा। अब आप देखिएगा कि जब भी budget को प्रस्तुत किया जाता है तो उसमें जो आंकड़े होते हैं उन आंकड़ों पर अगर गौर करें तो कुछ आंकड़े होंगे वास्तविक आंकड़े, फिर आंकड़े संशोधित होंगे और फिर बजटीय अनुमान होंगे। इसे जरा इस उदाहरण से देखिए आप। यहां पर देखिए क्या लिखा है, दो हज़ार उन्नीस बीस से संबंधित यहां पर वास्तविक आंकड़ों की बात की गई है। दो हज़ार उन्नीस बीस का जब budget प्रस्तुत किया जा रहा होगा तो वह वित्तीय वर्ष कौन सा होगा, दो हज़ार अठारह उन्नीस। तो दो हज़ार अठारह उन्नीस में दो हज़ार उन्नीस बीस का जो budget प्रस्तुत किया गया था, यहां पर उसके लिए क्या शब्द दिया गया था, बजटीय अनुमान, मतलब budget एस्टिमेशन।
ठीक, ध्यान दीजिए आगे। फिर अगले वित्तीय वर्ष मतलब दो हज़ार उन्नीस बीस के बाद, मतलब दो हज़ार बीस और इक्कीस इसकी बात हो रही है, तो जब दो हज़ार उन्नीस बीस में दो हज़ार बीस इक्कीस के budget को प्रस्तुत किया जा रहा था, तो इस budget को प्रस्तुत करने के दौरान दो हज़ार उन्नीस बीस के लिए जो पहले बजटीय अनुमान था उसके लिए अब यहां पर क्या प्रयोग किया जाएगा, संशोधित अनुमान, रिवाइज्ड एस्टिमेशन। क्लियर? ये आगे बढ़ रहा हूं। फिर दो हज़ार बीस इक्कीस जो अभी चल रहा है इसमें budget प्रस्तुत किया गया किसका, दो हज़ार इक्कीस बाईस का। ठीक है, दो हज़ार बीस इक्कीस वित्तीय वर्ष में जब अगले वित्तीय वर्ष दो हज़ार इक्कीस बाईस का budget प्रस्तुत किया गया तो फिर दो हज़ार उन्नीस बीस के जो आंकड़े हैं उसके लिए क्या शब्द प्रयोग किया गया, यह हुआ एक्चुअल डेटा, वास्तविक डेटा, वास्तविक आंकड़े। तो यहां भी देखिए क्या देख रहे हैं हम कि budget प्रस्तुत किया गया दो हज़ार इक्कीस बाईस के लिए, यहां पर क्या है दो हज़ार उन्नीस बीस वास्तविक, दो हज़ार बीस इक्कीस यहां पर क्या है budget अनुमान, लेकिन फिर यहां इस वर्ष क्या किया गया इसमें संशोधित अनुमान, और फिर यहां पर दो हज़ार इक्कीस बाईस में budget अनुमान। ये आप समझ गए क्या होता है बजटीय अनुमान, फिर क्या होता है संशोधित अनुमान, और फिर क्या होता है वास्तविक आंकड़े। अब जरा यहां गौर कीजिए आप, घाटे की प्रवृत्ति। अब जरा हम चारों प्रकार के घाटों की स्थिति को देखेंगे क्या है। तो स्थिति यहां पर यह है कि देखिए ये प्राइमरी डेफिसिट, फिर उसके बाद इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट, फिर रेवेन्यू डेफिसिट, और सबसे ऊपर हम क्या देख रहे हैं यहां पर फिस्कल डेफिसिट। तो दो हज़ार उन्नीस बीस में अगर हम बात करें फिस्कल डेफिसिट की तो यह कितना है, चार पॉइंट छह परसेंट ऑफ जी डी पी। उसके बाद रेवेन्यू डेफिसिट की बात करें तो वह कितना है, three point three percent of G D P, effective revenue deficit two point four percent of G D P, और प्राइमरी डेफिसिट की बात वह कितना है वन पॉइंट सिक्स। दो हज़ार बीस इक्कीस की अगर बात करें तो जो अब संशोधित है वह क्या है देखिए, तो यह है, अगर राजकोषीय घाटे की बात करें तो यह कितना nine point five percent of G D P, साढ़े नौ प्रतिशत। रेवेन्यू डेफिसिट कितना सात दशमलव पांच प्रतिशत जी डी पी का, इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट छह पॉइंट तीन परसेंट, और फिर प्राइमरी डेफिसिट ये कितना है पाँच पॉइंट नौ डेफिसिट। दो हज़ार इक्कीस बाईस इस वित्तीय वर्ष के लिए क्या अनुमान लगाया है सरकार ने वो देखिए, तो सब में हम गिरावट देख रहे हैं। कितना नौ पॉइंट पाँच अनुमान है कि छह पॉइंट आठ परसेंट पर पहुंच जाएगा जो हमारा राजकोषीय घाटा हुआ। अगर राजस्व घाटे की बात करें हम तो उसमें कितने पाँच पॉइंट एक परसेंट ऑफ जी डी पी का अनुमान लगाया गया है।
इफेक्टिव रेवेन्यू डिफिसिट में क्या अनुमान लगाया गया है? चार पॉइंट एक परसेंट, और प्राइमरी डिफिसिट का कितना अनुमान लगाया है? तीन पॉइंट एक परसेंट। तो ये आंकड़े हैं, इन आंकड़ों में से कुछ आंकड़े हमारे दिमाग में रहने चाहिए एग्जाम में उसका प्रयोग करने के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इन घाटों के संदर्भ में देखिए क्या है, सरकार ने क्या अनुमान या लक्ष्य रखा है। देखिए दो हज़ार पच्चीस छब्बीस तक जो राजकोषीय घाटा है उसे कहां तक लेकर जाना है? जी डी पी का साढ़े चार प्रतिशत तक करने का सरकार ने लक्ष्य रखा है। किसके अंतर्गत लक्ष्य रखा है? राजकोषीय अनुशासन के अंतर्गत लक्ष्य रखा है, F R B M act के अंतर्गत रखा है। F R B M act की अगर हम बात करें तो उसके अंतर्गत जो राजकोषीय घाटे की बात की जाती है, जो अनुशासित जो स्तर है वह कितना है? वह है three percent of G D P. अब सरकार कैसे राजकोषीय घाटे को कम करेगी? तो सरकार का यहां पर यह कहना है कि अगर सही ढंग से सरकार के द्वारा व्यय किया जाए और सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यम जो पब्लिक सेक्टर इंटरप्राइजेस है वो, और जो सरकार की परिसंपत्तियां हैं उसका अगर मौद्रीकरण किया जाए, मोनेटाइजेशन किया जाए, जिस पर मैंने चर्चा कर ली है, जो budget है, budget के जो पार्ट्स हैं उस पर मैंने चर्चा कर ली है इस पर कि ये मौद्रीकरण के अंतर्गत सरकार कैसे राजस्व को इकट्ठा करेगी। तो फिर यहां पर इसके द्वारा सरकार राजस्व की प्राप्ति करेगी और फिर राजकोषीय घाटे को कम करेगी। हाँ, यहां पर यह है कि तय जो समय सीमा है उस तय सीमा समय सीमा के अंतर्गत सरकार राजकोषीय अनुशासन का पालन नहीं कर रही है, लक्ष्य को आगे की ओर बढ़ाया जा रहा है दो हज़ार पच्चीस छब्बीस तक, तो इसके लिए आवश्यकता इस बात की है कि F R B M act में संशोधन किया जाए। तो इससे संबंधित प्रस्ताव भी budget में रखे गए हैं। आगे देखिए, पंद्रहवें वित्त आयोग, जो मैं शर्त की बात कर रहा था उस शर्त को सुनिए आप, कि अगर शर्तों को पालन करते हैं, पंद्रहवें वित्त आयोग में हमने क्या देखा कि अगर राज्य शर्तों का पालन करता है तो राज्य अपने जी डी पी का ज़ीरो पॉइंट पाँच परसेंट अतिरिक्त उधार प्राप्त कर सकता है। जरा इस पर गौर कीजिए कि पंद्रहवें वित्त आयोग की जो सिफारिश है उसके अनुसार राज्यों का दो हज़ार तेईस चौबीस तक राजकोषीय घाटा राज्य के जी डी पी का कितना होना चाहिए, तीन प्रतिशत तक लाना। यहां पर वही शर्त है। आगे देखिए, सरकार के अगर कोष की बात करें तो मोटे तौर पर हमें क्या पता है कि सरकार के एक संचित कोष है और एक आकस्मिक कोष है, कंसोलिडेटेड फंड है और कंटीजेंसी फंड है। budget में यह प्रस्ताव रखा गया है कि जो कंटीजेंसी फंड है, जिस कंटीजेंसी फंड में कितने रुपए तक के प्रावधान की बात थी, पांच सौ करोड़ रुपए तक के प्रावधान की बात थी, तो budget में यह प्रस्ताव किया गया है कि अब उसकी सीमा को बढ़ा दिया जाएगा। वो कहां तक कर दिया जाएगा, तीस हजार करोड़ रुपए तक किया जाएगा। हमें यह पता है कि आकस्मिक कोष में जो राजस्व या जो राशि रखी होती है सरकार उस राशि को पहले खर्च करती है और बाद में उसका ब्यौरा संसद में प्रस्तुत करती है। आगे देखिए, एक महत्वपूर्ण बात यहां पर यह है कि खाद्य सब्सिडी के लिए, ध्यान दीजिएगा, खाद्य सब्सिडी के लिए मतलब नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के अंतर्गत जो समाज के गरीब और वंचित वर्ग हैं उन्हें जो सब्सिडाइज अनाज उपलब्ध कराया जाता है, वही खाद्य सब्सिडी के लिए भारतीय खाद्य निगम को दिए जाने वाले नेशनल स्मॉल सेविंग फंड ऋण को बंद करने का प्रस्ताव किया गया है। मतलब ये कि अब इसके माध्यम से एफ सी आई को ऋण नहीं मिलेगा। तो ये क्या प्रावधान है, यह जो है यह क्या बता रहा है? यह बता रहा है कि सरकार ऑफ budget फाइनेंसिंग से हट रही है। ऑफ budget फाइनेंसिंग का मतलब क्या होता है वो देखिए। ऑफ budget फाइनेंसिंग का मतलब ये होता है कि सरकार के द्वारा किया गया ऐसा खर्च जिसका ब्यौरा budget में मौजूद नहीं होता है, मतलब budget में जिन खर्चों का ब्यौरा दिया गया रहता है उनसे पृथक सरकार के द्वारा जो अन्य खर्च किए जाते हैं उसे हम कहते हैं ऑफ budget फाइनेंसिंग। तो यहां पर यह कि खाद्य सब्सिडी के अंतर्गत जो अनाज लोगों को दिए जाते हैं और उस पर जो भार पड़ता है सरकार पे या एफ सी आई पर, उस भार को सरकार बाहर से ऋण लेकर पूरा करती है, नेशनल स्मॉल सेविंग फंड के द्वारा पूरा करती है। तो अब सरकार का यह कहना है कि नहीं, अब जो किए जाएंगे खर्च वो सीधे किससे होंगे, बजटी प्रस्ताव के द्वारा होगा। अब ऑफ budget फाइनेंसिंग में एक एक उदाहरण दिया गया, जरा इस उदाहरण को मैं पढ़ रहा हूं उसे आप देखिए। क्या कि सरकार पुल बनाने के लिए किसी विशेष कार्य के लिए धन उधार लेने के लिए एक विशेष प्रयोजन वाहन स्थापित कर सकती है। अब देखिए, अगर सरकार को मान लें कि कहीं पर एक पुल का निर्माण करना हो, इस पुल को बनाने के लिए सरकार को जरूरत पड़ेगी राजस्व की। अब इस राजस्व को दो तरीके से प्राप्त किया जा सकता है। एक तो budget में उससे संबंधित प्रस्ताव डाल दिया जाए, इसका उल्लेख budget में होगा। दूसरा यहां पर यह है कि ऐसा सरकार कुछ ना करे, सरकार क्या करे कि इसको, इस पुल को बनाने के लिए सरकार एक स्पेशल पर्पस व्हीकल बना दे। ये स्पेशल पर्पस व्हीकल क्या करेगी, बाजार से ऋण को प्राप्त करेगी और फिर जो ऋण के द्वारा राशि प्राप्त की गई उसे इस पुल के बनाने में लगा दिया जाएगा। पुल का निर्माण होगा, लोगों की आवाजाही बढ़ेगी, टोल टैक्स लिया जाएगा। फिर जो टोल टैक्स लिया जाएगा इस टोल टैक्स को ये एस स्पेशल पर्पस व्हीकल प्राप्त करेगी और जो लोगों से ऋण लिया है तो फिर ऋण और ब्याज के साथ उन लोगों को वापस करेगी। अब यहां पर ये जो प्रावधान है ये क्या हो गया, ये हो गया ऑफ budget फाइनेंसिंग। ये बात आप समझ गए। देखिए अब सरकार क्या है कि चूंकि ऋण सीधे सरकार द्वारा नहीं लिया जाता है, सरकार ने सीधे तो ऋण नहीं लिया, सरकार ने किसी एक विशेष संस्था के माध्यम से ऋण लिया, तो क्या होता है, इसलिए यह budget दस्तावेज में प्रतिबिंबित नहीं होता है। लेकिन यहां पर बात यह है कि सरकार प्रत्यक्ष रूप से ले या अप्रत्यक्ष रूप से ऋण प्राप्त करे, ऋण का भार किस पर है, सरकार पर ही है। लेकिन ऑफ budget फाइनेंसिंग में यह होता है कि वास्तविक रूप में यह पता ही नहीं चलता है कि सरकार पर ऋण का भार कितना है, और इसी बात को बार बार उठाया जाता रहा है। और जब पंद्रहवें वित्त आयोग के समक्ष नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के द्वारा प्रेजेंटेशन दिया जा रहा था तो उन्होंने इस बात का जिक्र किया कि जितना ऋण हमें सरकार पर दिखता है, या यूं कहें कि जितना राजकोषीय घाटा दिखता है उतना है नहीं, बल्कि उससे काफी ज्यादा है, क्योंकि सरकार वित्तीयन कराने के लिए, फाइनेंसिंग कराने के लिए ऑफ budget फाइनेंसिंग के प्रावधान को अपनाती है। ठीक है, और ठीक अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने भी राजकोषीय घाटे के दमन की ओर इशारा किया था। उनका भी ये कहना था कि यह जो ऑफ budget फाइनेंसिंग है या किसी भी देश की सही वित्तीय स्थिति का जिक्र नहीं करता है, क्योंकि वित्तीय स्थिति का पता लगाने के लिए जो budget है उस budget पर निर्भर रहना पड़ता है। तो आप ऑफ budget फाइनेंसिंग समझ गए। और इसमें एक इशारा यह भी है कि सरकार ऑफ budget फाइनेंसिंग से धीरे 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 करके अपने आप को वापस ले रही है। रुपया कहां से आता है और रुपया कहां को जाता है, तो आप वीडियो को रोककर इस चक्र को देख सकते हैं। लेकिन अगर यहां पर देखा जाए कि रुपया कहां से आता है, तो budget दो हज़ार इक्कीस बाईस के अंतर्गत रुपया कहां से आता है तो उसमें यहां पर दिया गया है। मैं ज्यादा से कम की ओर बढ़ रहा हूं, सबसे ज्यादा उधार एवं अन्य देयताओं से, उसके बाद जी एस टी, फिर आयकर, फिर निगम कर, फिर केंद्रीय उत्पाद शुल्क, कर भिन्न राजस्व, ऋण भिन्न पूंजी प्राप्तियां और सीमा शुल्क। तो इसके क्रम को अगर आप याद रखेंगे तो एग्जाम में ये मदद कर सकता है, अगर इस तरह के कोई प्रश्न पूछे जाते हैं तो। वहीं रुपया कहां जाता है, फिर वीडियो को रोककर अगर आप इसे एक बार देख लें, यहां भी ज्यादा से कम की ओर बढ़ रहा हूं। देखिए इसमें ब्याज अदायगी, करों शुल्कों में राज्य का हिस्सा, केंद्रीय क्षेत्र की योजनाएं, वित्त आयोग और अन्य अंतरण, मतलब वित्त आयोग की संस्तुति के आधार पर जो अंतरण किया जाता है, अन्य व्यय, केंद्रीय प्रायोजित योजनाएं, स्पॉन्सर्ड स्कीम, ये सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, ये केंद्र सरकार के द्वारा जो स्पॉन्सर्ड स्कीम होते हैं, फिर आर्थिक सहायता, रक्षा और पेंशन। तो इस प्रकार हमने budget दो हज़ार इक्कीस बाईस के दोनों पक्षों दोनों पक्षों का अर्थ यहां पर यह है कि part A part B. Part A में हमने जो budget प्रस्ताव दो हज़ार इक्कीस बाईस के छह स्तंभ थे, उन छह स्तंभों को तीन वीडियो में हमने उस पर चर्चा की है। जो पार्ट बी है budget का, जो मुख्य रूप से राजकोषीय स्थिति से संबंधित तस्वीर हमारे समक्ष पेश करता है, देश के समक्ष पेश करता है, उस पर हमने विस्तारपूर्वक चर्चा की। इसके साथ ही इस वीडियो को यही समाप्त करते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। अगर आपको हमारा वीडियो और हमारा कार्य अगर आपको अच्छा लगता है, प्रशंसनीय लगता है, तो फिर आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.